व्यक्ति से बड़ा विचार, विचार से बड़ा राष्ट्र, राष्ट्र प्रथम का ये मंत्र गुरु गोविंद सिंह जी का अटल संकल्प था। जब वो बालक थे तो ये प्रश्न आया कि राष्ट्र धर्म की रक्षा के लिए बड़ी बलिदान की जरूरत है। उन्होंने अपने पिता से कहा कि आपसे महान आज कौन है, ये बलिदान आप दीजिए। जब वो पिता बने तो उसी तत्परता से उन्होंने अपने बेटों को भी राष्ट्र धर्म के लिए बलिदान करने में संकोच नहीं किया। जब उनके बेटों का बलिदान हुआ तो उन्होंने अपनी संगत को देखकर कहा, चार मुए तो क्या हुआ, जीवत कई हजार। अर्थात मेरे चार बेटे मर गए तो क्या हुआ, संगत के कई हजार साथी, हजारों देशवासी मेरे बेटे ही है।
कल यानी 26 दिसंबर को वीर बाल दिवस मनाया गया। देश के विभिन्न क्षेत्रों में तथा विभिन्न राज्यों में इस पर्व को बड़े उत्साह के साथ मनाया गया। वीर बाल दिवस जो कि एक अनुपम साहस व वीरता का प्रतीक है, इसे श्री नरेंद्र मोदी तथा योगी आदित्यनाथ ने इस पर्व को मनाते हुए कहा कि सिखों ने भारत की रक्षा के हेतु अनुपम योगदान दिया है तथा हमें गलत इतिहास पढ़ाया गया, हमें उन लोगों के बारे में ज़्यादा पढ़ाया गया जो क्रूर व आक्रांताएं थे तथा उनके बारे में कम पढ़ाया गया जिन्होंने साहस व वीरता के दम पर माँ भारती की सेवा की। आइए जानते हैं इस वीडियो लेक्चर में वीर बाल दिवस क्यों मनाया जाता है, यह कब से शुरू हुआ तथा यह किसकी याद में मनाया जाता है। Hello everybody, welcome to Pro Touch. I am Pradeep Rajpurohit and I welcome you Pro Touch. Veer Bal Diwas. Veer Bal Diwas Shri Guru Gobind Singh के दो साहबजादे श्रीमान श्री jorawarsingh जी व वीर श्री fateh singh जी की शहादत को याद करने हेतु बनाया जाता है। श्री गुरु गोविंद सिंह जिनके पिताजी का नाम गुरु तेग बहादुर था, वो माता का नाम गुजरी था, जिनका जन्म दिसंबर 1666 को पटना शहर में हुआ। 1675 को गुरु तेग बहादुर सिंह का दिल्ली में सर कलम कर दिया गया क्योंकि उन्होंने इस्लाम को कबूलने से मना कर दिया और मात्र 9 वर्ष की आयु में श्री गुरु गोविंद सिंह ने दसवें गुरु के रूप में अपनी पदवी संभाली और खालसा पंथ की स्थापना की। खालसा की स्थापना, खालसा एक सिख सेना होती है जो कि अन्याय के खिलाफ लड़ती है। गुरु गोविंद सिंह जी के 4 पुत्र थे, जिनमें बड़े पुत्र का नाम श्री वीर अजीत सिंह जी, दूसरे पुत्र श्री वीर जुझार सिंह जी, तीसरे पुत्र श्री वीर jorawarsingh जी तथा चौथे पुत्र श्री वीर fateh singh जी।
अजीत सिंह जी ने कई बार सिख सेना का नेतृत्व किया तथा मुगल सेना को हराया था। आनंदपुर साहिब के किले में मुगल सेना ने तथा अन्य पहाड़ी राजाओं के साथ लगातार छः महीनों से ज़्यादा इस किले की घेराबंदी की थी और गुरु गोविंद सिंह को घेर लिया गया था। 1700 के आसपास मुगलिया सेना ने आनंदपुर किले को चारों तरफ से घेर लिया और छः महीने तक इसको घेर कर बैठे रहे। मुगल सेना ने कुरान की कसम खाकर कहा कि यदि उन्हें केवल आनंदपुर साहिब का किला मिल जाए तो वे गुरु गोबिंद सिंह तथा सिख सेना को कुछ भी हानि नहीं पहुंचाएंगे। गुरु को मुगल सेना पर बिल्कुल यकीन नहीं था, परंतु किले में अन्न खत्म हो चुका था और इसे देखते हुए गुरु गोबिंद सिंह ने मजबूर होकर यह फैसला लिया। गुरु गोबिंद सिंह ने अपनी सेना व अपने परिवार के साथ आनंदपुर साहब को छोड़कर चले गए। सिरसा नदी के तट पर पास ही छल कपट के साथ मुगल सेना ने सिख सेना पर पीछे से हमला कर दिया। उस समय वीर अजीत सिंह ने मुगली सेना का पूरा ध्यान भटकाया और युद्ध के शोर व गुल से सिरसा नदी की धारा के कारण गुरु गोविंद सिंह का परिवार आपस से बिछड़ गया। गुरु के दो छोटे पुत्र साहिबजादे वीर jorawarsingh जी तथा fateh singh जी, उनकी उम्र उस समय मात्र 9 साल व 6 साल की थी। वो अपनी दादी श्री माता गुजरी के साथ अलग हो गए और बाकी दो साहबजादे श्रीमान अजीत सिंह जी व श्री जुझार सिंह जी अपने पिता के साथ अलग हो गए और उन्होंने रोपड़ में अपनी अगली रात गुजारी। वहां से गुरु अपने पुत्र व 40 सिख सेना के साथ चमकौर दी गड्डी पर पहुंचे। वहां हुआ भीषण चमकौर युद्ध। मात्र 40 से 45 सैनिकों के साथ लाखों मुगल सेनाओं के साथ भिड़ गए और इस भीषण युद्ध हुआ और सिख सेना की विजय हुई। मुगल बादशाह औरंगजेब ने गुरु गोबिंद सिंह को मारने हेतु लाखों मुगल सेना को चमकौर दी गढ़ी में भेजा था। इसी चमकौर के युद्ध में गुरु सिंह ने यह वक्तव्य दिया कि एक खालसा सवा लाख सैनिक के बराबर होगा और सिख सेना की जीत हुई और मुगल सेना को खाली हाथ लौटना पड़ा। और इसी युद्ध में दो बड़े साहबजादे श्रीमान वीर अजीत सिंह जी तथा वीर श्री जो-, jorawarsingh जी ने अपनी शहादत को सी। वहीं दूसरी तरफ दो छोटे साहबजादे अपनी दादी के साथ माता गुजरी के साथ गुरु घर के पूर्व रसोइये गंगा राम कोल, जिन्हें गंगू भी बुलाया जाता था, उनके गांव खेड़ी में चले गए। गंगा राम ने माता को यह आश्वासन दिया कि वो माता गुजरी व साहबजादों को उनके गांव खेड़ी में सुरक्षित रखेंगे। गंगू कोल के साथ माता गुजरी उनके साथ गांव चली गई। एक रात गंगू कोल ने माता गुजरी के सामान में सोने के सिक्के को चुरा लिया, पर उन्हें डर था कि जब माता सोने के बाद उठेगी तो सोने के सिक्के न मिलने के कारण मुझ पर आरोप लगाएगी और इस कारण गंगू कोल ने माता गुजरी तथा दोनों साहबजादे की खबर मुगल सेना को दे दी। सरहिंद के नवाब ने माता गुजरी व दोनों साहबजादों को ठंडा बुर्ज होम में ले गए। ठंडा बुर्ज सरहिंद में एक ऊँचा टावर है जिसके पर कोई दीवार नहीं है। ये गर्मियों हेतु बनाया गया था ताकि ठंडा हवा को आनंद उठा सके, परंतु यह समय दिसंबर का था और भयंकर रूह को ठंडी कर देने वाली हवाएँ चल रही थी। ऐसी हवा जो रूह को भी कंपा दे। मात्र नौ साल व छह साल की उम्र में साहबजादे तथा एक बुजुर्ग माता को पूरी रात यह ठंड को सहन करने हेतु यहाँ पर छोड़ दिया गया। अगली सुबह दोनों साहबजादे को नवाब वजीर खान, जो कि सरहिंद के नवाब थे, के दरबार में लाया गया और माता गुजरी को उसी ठंड में बुर्ज होम में छोड़ दिया गया। वजीर खान ने उन्हें इस्लाम कबूल करने को कहा और यदि वे इस्लाम को कबूल कर देते हैं तो उन्हें रिहा कर दिया जाएगा, यह लालच भी दिया। परंतु दोनों साहबजादों ने मना कर दिया और कहा वो कभी भी सिक्खी को नहीं छोड़ेंगे। वजीर खान ने हर तरह से प्रयास किया, दंड से, प्रेम से, लालच से आदि देकर, आदि तरीके अपनाकर इन्होंने प्रयास किए, पर इतनी छोटी आयु होने के बावजूद भी वो निडर रहे और वाहे गुरु जी का खालसा, वाहे गुरु जी की फतह का नारा लगाया। वजीर खान से यह सहन नहीं हुआ और उसने आदेश दिया कि इन साहबजादों को दीवार में चुना दिया जाए। ईंट दर ईंट चढ़ती गई, पर दोनों सूरवीरों के चेहरों पर डर का एक अंश तक नहीं आया। अंत में दीवार उनके कंधे तक आई और दीवार गिर गई। उसके बाद वजीर खान ने आदेश दिया कि इनके सर को कलम कर दिया जाए और मात्र छः साल व नौ साल की उम्र में श्री jorawarsingh जी तथा वीर श्री fateh singh जी ने अपने धर्म हेतु, अपनी सिक्खी हेतु अपनी शहादत को हँसते हँसते दे दिया। इसी दिन माता गुजरी ठंड के कारण अपने शरीर को त्याग कर दिव्य ज्योति में मिल गई। 26dec का यह दिन अदम्य साहस वीरता की निशानी है। कोई भी ये कल्पना नहीं कर सकता कि मात्र छः साल व नौ साल के साहबजादों ने इस हद तक साहस व वीरता को मिसाल बनाकर रखा था। नमन है इन वीरों को और माता गुजरी को। उसके बाद एक दीवान टोडरमल, जो कि एक ज्वेलर था, वजीर खान के पास आया और वजीर खान से इनके अंतिम संस्कार करने हेतु इजाजत मांगी। वजीर खान ने अनुमति तो दे दी, परंतु उसने कहा कि जितनी जमीन इन वीरों व माता गुजरी के अंतिम संस्कार हेतु चाहिएगी, उतनी ही जमीन को आपको मुझसे खरीदना होगा और कीमत इतन, इस जमीन की कि आप जितने सोने के सिक्के खड़े कर पाएँगे इन जमीन में, वो उतनी जमीन आपकी हो जाएगी।
टोडरमल ने यह शर्त को स्वीकार किया और ये ज़मीन दुनिया की अभी भी सबसे महंगी ज़मीनों में शामिल है। यहाँ यहाँ पर आज ज्योति स्वरूप साहिब सरहिंद में स्थित है तथा एक गुरुद्वारा फतेहगढ़ साइड स्थित है। 26 दिसंबर को इन महान वीर सपूतों व साहबजादों को वीरता का दिन है। माननीय प्रधानमंत्री ने कहा कि हमारे अतीत के ज्ञान को हमसे छुपाया गया और हमें क्रूर शासकों के बारे में ज़्यादा पढ़ाया गया। I hope you like this video, share and subscribe to Pro Touch for more information. Thank you so much.